आज के इस वीडियो में मैं आपको क्लास टेंथ साइंस से एक महत्वपूर्ण प्रश्न है आपका कि कोई एक, एक पदार्थ है एक्स, उसका विलयन का उपयोग हम सफेदी करने के लिए करते हैं, ठीक है। तो इसकी जल के साथ क्रिया भी करनी है हमको, तो बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और हर साल ही पूछता है, ठीक है। क्या होता है बिना बुझा हुआ चूना, क्या होता है बुझा हुआ चूना। आइए इस प्रश्न के माध्यम से बिल्कुल सबको डीप से यानी कि गहराई से समझ।
देखिए, जो सफेदी करने के लिए यूज करते हैं हम उसे चूना कहते हैं, ध्यान से समझिएगा। अब जो चूना है वो दो प्रकार का चूना है, एक है बिना बुझा हुआ चूना, बिना बुझा हुआ चूना, और एक होगा बुझा हुआ, ठीक है। अब जो बिना बुझा चूना है ना, उसका उपयोग हम सफेदी करने के लिए करते हैं, क्योंकि जो मार्केट से हम जो चूना खरीद के लाते हैं, ध्यान समझिएगा, जिसे हम बहुत बड़े बड़े टुकड़ों में लेके आते हैं, ठीक है, फिर उसको हम किसके साथ डालते हैं, जल के साथ डालते हैं, पानी के साथ। तो बस वही जो चूना है जिसे हम पहले मार्केट से खरीद के लाते हैं, वो है आपका बिना बुझा हुआ चूना। तो इसने प्रश्न आपसे क्या पूछा है, प्रश्न पूछा है आपसे कि उस एक्स का नाम, पदार्थ का नाम बताइए। तो यहाँ पर हम लिख देंगे पदार्थ एक्स का नाम, ठीक है। अब उसका नाम क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड है। क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड, ऑक्साइड। और इसने क्या बोला है, इसका दूसरा नाम देखिए बिना बुझा हुआ चूना कहते हैं। इसका सूत्र भी पूछा है आपसे, सूत्र, तो सूत्र क्या है, सी ए ओ हो गया। अब ये जो कैल्शियम ऑक्साइड है, इसकी जल के साथ क्रिया ये बोल रहा है आगे, ठीक है। तो इसी में आगे है जल के साथ क्रिया, ठीक है। तो ये हो गया आपका calcium oxide C A O plus जल। तो जब मार्केट से जो चूना लेकर आते हैं ना, जो स्त्रियां पहले मिट्टी की दीवार पर, आज भी बहुत सारी जगहों पर गाँवों में है, लेकिन अब तो क्या पक्के मकान हो गए, प्लास्टर, तो वो इस पर नहीं, जो कच्चे मकान थे ना उस पर पुताई करा करते थे, ठीक है। तो जो चूना लाते थे, वो चूना लाते थे तो उसको जब पानी में डालते थे ना, ठीक है, जैसा कि यहाँ पर देखिए एक स्क्रीनशॉट भी आपको नज़र आ रहा होगा, उसमें उष्मा निकलती थी। क्या होती थी, पानी में जैसे डालते थे वो उष्मा देता था, ठीक है, बस, और बनाता था आपका बुझा हुआ चूना, जिसका फॉर्मूला होता है C A O H twice, यानी कैल्शियम ऑक्साइड। तो ये है आपका कैल्शियम ऑक्साइड है, ठीक है, ये आपका जल है, और ये जो है आपका है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो ये आपकी पानी के साथ एक क्रिया हो गई। तो ये आप इतना सा इस तरीके से आपको लिखना है, ठीक है, कि इसका नाम क्या है, चाहे आप यहाँ से इतना सा लिख दीजिएगा, ठीक है, या फिर आप ये लिख दीजिएगा, यहाँ से प्रश्न हो गया ये आपका, और ये यहाँ से इसका आंसर। इसी तरह के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है।